गुरू पुर्णिमा के इस अफसर पर आप सभी को शश्चत प्रणाम आज हम सब यहाँ पर आध्यात्मिक सांस्कतिक मानविय जीवन को दिशा देने वाले स्री स्री बुरुदेव रवी शंकर जी को शश्चत नमन करते हैं प्रणाम करते हैं जिनों ने इस देश में नहीं बलकि पूरे विश्च के अंदर अपने आध्यात्मिक ज्ञान से अपने योग के साथ अन्य कई क्रियाओं के माध्यम से देश और विश्च के करोडों लोगों के जीवन को परिवर्तन किया उनका मारदशन किया उनको जीवन जीने की रहा बताई और तनाव अशान्ति से मुक्त शान्ति के मार्क पर चरने के लिए हम सब को पेड़ना दी इसलिए आज का दिन गुरू पर्णिवा का पर्व है और जिन गुरू ने हमें शिक्षा दी दिक्षा दी जीवन की दिशा दी उनको याद और स्परन करने का दिन है श्रीसी रवी शंकर जी ने संपूर्ण मानुता के अंदर अपने आध्यात्मिक अपने जीवन और वर्तमान परिपेक्ष के अंदर किस तरीके से वेट्टी जी सकता है जीने की रहार अपना सकता है उसके लिए उन्हें पुरे विश्व की दिशा दी और इसी लिए हमारी सनातन संस्कती के अंदर गुरू पुर्णिमा का बड़ा मत्व है और आज का दिन विशेश लूप से गुरू पुर्णिमा पर हम महर्शी वेद्व्यास जी को याद करते हैं जिनोंने ज्ञान के अपूर भंडार को इस स्ष्टी को वेद्पुरान के माध्यम से संपूर्ण मानोता को एक दिशा देने का काम किया था आज का दिन आदिकाल भगवान महर्श जिनोंने वेद्प को ज्ञान को मानोता को दिया और आज भी आधी भगवान महर्श हमें इस स्ष्टी के अंदर कश्ट और समाज के दर्द और पिड़ा को जिस तरके भगवान महेश ने विश्पीकर और अमरत कल्यान का काम किया उसी तरीके से आधी भगवान महेश आज भी हमें उसी तरीके की दिशा देते हैं भारत में गुरु शिष्परंप्रा बहुत प्राचिंतम प्रंप्रा है और हमेशा हमारी संस्क्रती में हमारे जीवन के अंदर गुरु का बड़ा मत्व है और इसलिए जब प्राचिंतम संस्क्रती की बात करते हैं तो राज करने वाले राजा भी गुरु कुल के अंदर शिक्षा प्राप्त करते हैं और उस गुरु किल की शिक्षा प्राप्त करते समय वह राज त्याग करकर एक सामान्य वेक्ती की तरह गुरु से वर्तमान का भईश का भूत का सारे ज्यानों का अनभव करते हैं और आज भी वर्तमान समय के अंदर भी गुरु शिष प्रंप्रा के अंदर हमारा अटूट विश्वास है भरोसा है और आज भी हमें आध्यात्मी गुरु से संस्कति गुरु से शिक्षा के अंदर हमें गुरु आज भी हमें दिशा देने का काम कर रहे हैं आज यहाँ पर जितने लोग बैठें विश्वर में उससे ज़्यादा लोग गुरुदेव रवी शंकल जी के बताएगे मार्ग पर चलकर अपनी जीवन जीने की रहा उन्होंने अपनाई है और इसी लिए जितनी गुरुओं के प्रती अपनी निश्टा और समर्पन होगा और समर्पन और सेवा और त्याग होगा उतनी बेतर शिक्षाम प्राप्त करेंगे और ये भगवान की किर्पा है कि आपको गुरुदेव का अश्रिवाद मिला है उनका ज्यान मिला है उनका अन्भव मिला है उनकी त्याग और तपश्चा जो उनूने अपने जीवन में तप और तपश्या की उसका फला आपको मिला है ये भी प्रभू की किरपा होती है जब कुछ लोगों कोई समाज के अंदर गुरूं का सने मिलता है प्यार मिलता आशिवात मिलता है और आप सब लोग गुरू के उस आशिवास से इस मानवता के अंदर समाज के अंतिम व्यक्तिते के जीवन में केसे बदलाव आए, उसके अशान्त जीवन के अंदर किस तरीके से शान्ति आए, किस तरीके से जीवन में तनाव मुक्त रहे, उसके माध्यम से कई लोगों को दिक्षा देने का काम करते हैं। हमारे जीवन के अंदर हमें पेदा करने वाले माता पिता का तो हमें जीवन में संसकार मिलते हैं, दिशा मिलती हैं। लेकिन सबसे जादा हमें हमारे जीवन के अंदर अगर शिक्षा, संसकार जिसे कहते हैं कि मनुष्य के निर्मान के अंदर अगर सबसे बड़ी भूमिका रहती है तो गुरुद्यों की रहती है। और इसलिए हम कहते हैं कि गुरु का सम्मान, गुरु का घ्यान जो हमें प्रारंबिक जीवन में भी मिलता है। और जब हम बड़े हो जाते तब भी जितना समर्पन सेवा से आप गुरू का ज्ञान प्राप्त करेंगे उतनी ही अजबुश शक्ति और आंतिक शक्ति आप में रहेगी और इसलिए मेरा मानना है कि वेक्ति के जीवन के अंदर मार्ग प्रसस्ट करने के लिए उसको जीवन जीने की रहा बताने के लिए उनके जीवन में कोई न कोई गुरू जरू होना चीए और गुरू के प्रति समर्पन होना चीए ताकि वो जीवन जीने की सही रहाव बता सके श्रीश्री गुरूदेव रवी शंकर जी ने आर्ट और लिविंग के माध्यम से केवल इस देश के अंदर नहीं विश्र के अंदर एक सो पचास से जादा देशों के अंदर उन्होंने अपने आध्यात्मी ज्यान अपनी संस्कति अपनी योग क्रिया सुदर्शन क्रिया और मानोता के कल्यान के लिए जो काम किया है उसके कारण विश्र के कई देशों के अंदर आज करोडों लोग उनके अन्वियाई हैं उनके शिष्ष हैं मैं अभी उस दिनों पहले मानने प्रधान मंती जी का बाशन सुन रहा था और प्रधान मंती जी ने कहा कि यह मंगोलिया जैसे देश के अंदर जहां पर उस कारेकम में हिंदुस्तान के लोग कम थे लेकिन मंगोलिया के मूल रूप के लोग ज़ादा थे उन्होंने किस तरीके से शिरी-शिरी गुरुदेव रविशंकर जी के आध्यात्मिक ज्यान के माध्यम से प्रभाइत होकर उस मंगोलिया जैसे देश के अंदर जो बुद्ध को मानने वाला देशे वहाँ भी कड़ो लोगों ने गुरुदेव की शिक्षा प्राप्त की और एक शिष्ट के रूप में उन्होंने वहाँ पर मानने प्रधार मंती जी का अभिवादन किया गुरुदेव ने किवल देश में नहीं पूरे विश्ट के अंदर राष्टिय अंतराष्टिय समश्याओं के समहदान का रास्ता भी बताया देश के अंदर हो अन्य देशों के अंदर हो उन देशों के अंदर आशान्त की उ युद्ध की इस्तिति के अंदर गुरुदेव ने आध्यात्मि ज्ञान के माध्यम से अपने ज्ञान और अन्भव के माध्यम से भारत के अंदर भी शान्ती का संदेश दिया और विश्च के कई देशों को शान्ती के मार्क परसर करने में गुरुदेव की बहुत महत्पून भूमी का है और उन्होंने केवल विश्च के अंदर शान्ती हो इसका संदेश दिया से ही लेकिन विश्च के अंदर शान्ती जबी होगी जब वेक्ति आध्यात्मि ज्ञान से अपनी आन्तिक उर्जा को प्राप्त करेगा और आन्तिक उर्जा को सामाजिक जनकल्यान की काम में लगाएगा इसलिए गुरुदेव ने देश भर के अंदर 700 से ज़्यादा विध्या ले जहां 70,000 से ज़्यादा विध्यारती पड़ते हैं उनको वर्तमान शिक्षा दी, आधूनिक शिक्षा दी, विध्यान की शिक्षा दी लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने आध्यात्मिक शिक्षा का ज्यान दिया विध्यान के माध्यम से व्यक्ति कितनी भी तरक्य कर ले लेकिन जब तक उसके जीवन में आध्यात्मिक ग्यान नहीं होगा उसके मन में शान्ति नहीं होगी इसलिए व्यक्ति के मन में केवल सांसरिक भोतिक सुईधाओं के माध्यम से शान्ति नहीं मिलती अगर भोतिक सुईधाओं के माध्यम से शांती मिलती तो दुनिया के कई देशों के अंदर नोजवान अशांत नहीं होता तनाओं में नहीं होता भारत वो देशे जहां दुनिया के वेक्ति जो अशान्त तनाओं में रहते हैं वो यहां आकर शांती प्राप्त करते हैं और गुरुदेव रवीशंकर जी जैसे कई गुरुओं ने यहां आद्व्यत्रिक रूप से वेक्ति को शांती देने का काम किया है उन्होंने परियावरण के रूप में एक अभ्यान चलाया और आज भी पुरे देश के अंदर परियावरण के मत और किस तरीके से हम परियावरण को सुरक्षिर रखते हैं उसके लिए उन्होंने पेड़ लगाने का एक जनांदोलन शुरू किया और जनांदोलन के माध्यम से वेक्ति अपने जीवन के सामान विहार कारे में भी परियावरण को सुरक्षिर रखे और आने वाली पिड़ियां भी सुरक्षित है इसके लिए उन्होंने करोड़ों अन्यों को और देश के लोगों को एक व्यापक उसे परियावर शुरक्ष इसके साथ साथ समाज के अंदर किस तरीके से हम आध्यात्मिक और ग्यान के माध्यम से और परिवर्तन कर सकते हैं इस दिशा के अंदर बहुत बड़ा योगदान है मुझे आशा है आने वाले समय के अंदर हम इस देश व विश्व के अंदर गुरु देव भी आने वाले हैं शायद उनका इंतिजार हम सबको और मैं आप सबको इस मोके पर उन्हें यही आगरह करता हूं कि यह वर्ष हमारे आजादी का अमरत मौस्व का वर्ष है और इस अमरत मौस्व के अंदर हम अपने आध्यात्मी ज्यान गुरु के गतायगे मार के आधार पर इस संकल्व के साथ कि इस देश के अंदर हम को ही परिवर्तन लाना है भगवान ने हमें इसी काम के लिए बेज जाए इस समाज के अंतीम वेक्ति के जीवन के अंदर परिवर्तन लाएं उसके चेहरे पर कुशी लाएं उल्लास लाएं और सामाजिक जनानौलन के माध्यम से समाज में परिवर्तन करने का काम करें यह हमारे लिए संकल्प का वर्ष है मैं पुने स्री स्री गुरुदेव रवीशंकर जी के चड़नों में प्रणाम करता हूँ और आशा करता हूँ उनका आध्यात्मिक ज्ञान और उस ज्ञान को हम समाज के अंतिम कोने में अंतिम विक्तिता कोचाने में अपने लक्ष को पूरा करेंगे आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद अध्यक्ष महदे